Hello friends, welcome back to my YouTube channel car sound 24। Friends, आज के वीडियो में आपके लिए लेके आया हूँ निप्पॉन का car DSP amplifier. अगर आपको लगता है कि आपके कार प्लेयर की आउटपुट अच्छी नहीं है, यानी कि कम है, तो आप इस DSP amplifier को लगा के अपने प्लेयर की आउटपुट बढ़ा सकते हैं, यानी कि साउंड क्वालिटी को आप increase कर सकते हैं। ये बहुत ही स्मॉल कॉम्पैक्ट साइज का एम्पलीफायर होता है जो प्लेयर के पीछे आप लगा सकते हैं और प्लेयर की इनपुट देके और स्पीकर को आउटपुट यहाँ से टू चैनल का आउटपुट आपको मिल जाएगा। यहाँ से four high level input, two channel RCA output. तो जो इसकी पी की फंक्शन थे, की फंक्शन में आपको देखिए इसमें ट्वेंटी हर्ट्स से ट्वेंटी किलो हर्ट्स तक फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स इसका रह-, रहता है। और अगर एमआरपी की बात करूं तो ये लमसम लमसम ये आपका सेवन थाउजेंड एमआरपी इसमें पड़ी हुई है। तो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करते ही इसमें आपका मैनुअल सबसे पहले आएगा, वारंटी कार्ड आएगा, मैनुअल आएगा, कैसे वायरिंग करनी है वो सारा इसके मैनुअल में आपको मिल जाएगा। किस तरीके से कितना कॉम्पैक्ट साइज में, स्मॉल साइज में आपको ये एम्पलीफायर दिख रहा होगा। बहुत छोटे साइज का एम्पलीफायर है और जो इसकी आउटपुट रहेगी वो इसकी टू चैनल की आउटपुट इससे निकलेगी। तो बेसिकली ये आपके प्लेयर की आउटपुट बढ़ाने के लिए दिया हुआ है। अब आज के टाइम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है कि प्लेयर की आउटपुट नहीं मिल पाती है, स्पीकर से इतना साउंड नहीं आ पा रहा है, तो आपको बड़े-बड़े एम्पलीफायर लगाने पड़ते हैं। बट ये स्मॉल साइज का कॉम्पैक्ट साइज का एम्पलीफायर आपके प्लेयर के साथ में लग जाएगा, जिससे कि आउटपुट आपकी बहुत हद तक काफ़ी बढ़ जाएगी और आपको मतलब जो म्यूजिक सुनने का जो आपको इंटरेस्ट आएगा वो काफ़ी हद तक बढ़ेगा। तो ये इसके साथ वायर भी आती है, जो वायरिंग है ये आपको इनपुट और आउटपुट की वायर आपको इसके साथ में मिलेगी। और ये निप्पॉन कंपनी का है, L E C two thousand four pro करके जो इसका मॉडल नंबर है। एक साइड से आउटपुट है, देखिए पावर इन, एक पावर का इन होगा और एक पावर आउटपुट यहाँ से निकलेगी, जो पावर आउटपुट डायरेक्टली, अ, आपके, अ, स्पीकरों में सप्लाई हो जाएगी। पावर इन केबल इसमें आपने दिया हुआ है, जो केबल मैंने आपको बताई थी, ये, ये पावर केबल आपको इसके साथ में मिलेगी। पावर केबल डायरेक्ट आपकी बैटरी से सप्लाई लेता है, इसमें कोई, म, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा इसमें बैटरी कंजम्पशन होगा। आपकी डायरेक्ट बैटरी बारह वोल्ट्स की सप्लाई इसमें, अ, आपको ये लेगा और आपकी जो आउटपुट होगी काफ़ी हद तक इसमें बढ़ जाएगी। तो आपको लगता है आपकी गाड़ी में, अ, आप आउटपुट बढ़ाने की ज़रूरत है तो इस तरह के एम्पलीफायर कॉम्पैक्ट लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा वीडियो कैसा लगा है, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you very much watching my video.